जिले के अमोला थाना क्षेत्र अंतर्गत आने वाले सिलानगर में पत्नी और उसके प्रेमी ने मकान पर कब्जा कर लिया है। दो महीने से पुत्र को कहीं गायब कर दिया है, जिसका पता अभी तक नहीं चला है। जानकारी के अनुसार सालिग्राम लोधी पुत्र बादाम सिंह लोधी निवासी ग्राम सिलानगर थाना अमोला ने बताया कि दो साल से मेरी तबीयत खराब रहती है। अहमदाबाद में बीमारी का इलाज करा रहा था, साथ ही वहीं काम करता था। इसी बीच में मेरी पत्नी राजकुमारी लोधी ने ग्वालियर के छोटू ठाकुर से संबंध बना लिए थे। इसके बाद इसकी शिकायत अमोला थाने में की गई थी। एक अक्टूबर को अहमदाबाद में इलाज कराकर पति वापस अपने घर सिलानगर आया तो पत्नी छोटू ठाकुर को अपने साथ रखे हुए मिले। जब इसका विरोध किया तो धमकी दी। दो महीने से पुत्र संजय लोधी उम्र पंद्रह साल को कहीं गायब करवा दिया है, जिसका अभी तक पता नहीं लग सका है। साथ ही सिलानगर में स्थित मकान पर पत्नी और प्रेमी ने कब्जा कर लिया है। पीड़ित ने बताया कि गांव में मेरी गल्ले की दुकान थी। इस दौरान छोटू ठाकुर और पत्नी के बीच बातचीत होने लगी, तभी से ये संपर्क में आ गए। पीड़ित पति ने एस पी से मकान से कब्जा हटाने सहित पुत्र को जल्द खोजने की मांग की।
आपका कहाँ से आए हैं आप?
सालग्राम सलानगर।
किस समस्या को लेके आए हैं?
सर मेरा लड़का लापता है,
कब से लापता है?
दो महीना हो गए।
क्या मामला था पूरा बताओ।
अरविंद लोधी ले गया और छोटू से करवा
कैसे क्या ले गया है?
वो राजकुमारी और तीनों ले गए हैं दो महीने से, पता नहीं चल रहा है।
राजकुमारी कौन है?
मेरी पत्नी है।
पत्नी। तो पत्नी ने लापता कर दिया, तो कैसे क्या कर दिया?
हाँ,
आप कहाँ थे?
मैं तो बाहर था, बीमार था, अस्पताल में भर्ती था, दो साल से इलाज चल रहा था मेरा।
अच्छा, दो साल से लापता।
हाँ।
तो क्या नाम है वो, कोई संबंध वगैरह है कि इनसे?
नहीं नहीं सर, वो उसने रख लिया है मेरी पत्नी को, छोटू ने।
किसने? छोटू ने। कहाँ का है ये?
हाँ, जो ग्वालियर का है।
फिर
अब वो घर पे कब्जा कर लिया, मेरे मकान छुड़ा लिया, सब पैसा देला चीज़ सब ले लिया, सब छुड़ा लिया।
सब छुड़ा लिया।
मेरे को जाता हूँ तो मेरे को मारते पीटते
कौन कौन मारता है?
छोटू और अरविंद।
तो बेटा का पता नहीं है कहाँ है?
बेटा नहीं मिल रहा था, पूछा तो नहीं बता रहा है ना, कोई कार्रवाई हो रही।
तो आपने पूछा उनसे?
मैं एक सौ इक्यासी शिकायत भी करी तो कोई कार्रवाई नहीं हुई है।
अच्छा अच्छा, तो आप बीमार थे तो अस्पताल में भर्ती थे उस समय किया था दूसरा पति।
हाँ हाँ, अस्पताल में भर्ती। हाँ उस समय। हाँ,
शादी मादी कर ली कि वैसे ही रह रही है?
शादी कर ली उसने।
शादी कर ली। संपर्क में कैसे आया है ये, क्या नाम है जिससे?
सर वो तो मैं दुकान रखा था गल्ले की, तो दुकान चलाता था, दुकान पे जो नंबर लिख के दे गया और फिर इनकी बात होती रही।
हम्म हम्म
मेरे को, मैं बीमार था, मेरे को पता नहीं चला, तो इसने ऐसे ही रख लिया।
अच्छा अच्छा, तो फिर आपने तो कहाँ कहाँ शिकायत की है अभी तक?
मैंने भोपाल कर ली, एस पी साहब ने कर ली, कलेक्टर साहब ने कर ली, अमोला थाना कर ली, सब कर ली मैंने, कोई सुनवाई नहीं हुई।
हम्म हम्म कोई सुनवाई नहीं। क्या चाहते हो आप?
मेरा मकान मिल जाए सर, मेरा लड़का मिल जाए।
लड़के की उम्र कितनी होगी?
पंद्रह साल,
पंद्रह साल। कब से लापता है?
दो महीना दो दिन हो गए, पता नहीं।
अभी तक पता नहीं है। ठीक।